नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे एजुकेशन youtube channal पर। साथियों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने आपको जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बार बार रिपीट होते रह, होते रहते हैं। आज की इस खास वीडियो में हम आपको ठीक उसी प्रकार क्लाइमेटोलॉजी, जलवायु विज्ञान जिसको बोलते हैं हिंदी में, उससे रिलेटेड क्या है आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं। तो आप लोगों से विनती है कि आप वीडियो के अंत तक बने रहे और आशा करता हूँ कि आपको ज़रूर ये वीडियो क्या है हमारा पसंद आएगा। तो आइए शुरू करते हैं, परंतु उससे पहले जो क्या है, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे youtube channal को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो आइए देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारे पास, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस पाई जाती है। कभी इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जाता है, कभी क्रम अनुसार भी दिया जाता है कि भाई गैसें दी होती है और उसको क्या है क्रम अनुसार लिखना होता है, परसेंटेज के अनुसार। तो जैसे सबसे पहले जो क्या है सर्वाधिक जो पाई जाती है वो पाई जाती है नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन इक्कीस, argon zero point nine three, carbon dioxide zero point three है। फिर सेकंड है, ऊंचाई के अनुसार तापमान गिरने की दर को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है normal lapse rate. Normal lapse rate सामान्य तापक्षीय दर काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। मैं आपको यहाँ पे वही क्वेश्चन बता रहा हूँ जो कि बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहता है। अतः मेरी आप लोगों से पुनः रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंत तक बने रहे। निम्नलिखित में से क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वायुमंडल की ऐसी कौन सी ऐसी परत है जो संचार की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है? ऐसी कौन सी परत है जो संचार की दृष्टि से महत्वपूर्ण है? तो वह है आयन मंडल, आयनोस्फीयर। वहाँ पे रेडियो तरंगे का क्या है रिफ्लेक्शन होता है। कौन सी परत में ओजोन गैस पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है समताप मंडल। ओजोन परत की मोटाई को किस इकाई में मापते हैं? तो इसकी जो इकाई मापने की इकाई जो इसकी है मापने की वो है डॉब्सन। फिर है समुद्र तल में औसत वायुमंडलीय दाब कितना है? यह है एक हज़ार तेरह पॉइंट पच्चीस मिलीबार। मिलीबार ये जो है UGC-NET का जो एग्जाम हुआ था जून 2019 में, उसमें क्या है पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन, समुद्र तल की औसत वायुमंडलीय दाब कितना है। नेक्स्ट है question number seven, what is the major reason of smog. Smog का, का मुख्य कारण क्या है? तो वो है एयर पोल्यूशन। स्मॉग का प्रमुख जो कारण वो है एयर पोल्यूशन। नेक्स्ट है हमारे वायुमंडल में जलवाष्प की औसत संख्या कितनी है? चार प्रतिशत है। Average adiabatic lapse rate is, यानी कि औसत रुद्धोष्मन जो दर है वो कितनी है? वो है छः पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है वायु राशि की स्थिरता या अस्थिरता को डिग्री निर्धारण किस उपकरण के द्वारा की जाती है? इसका जो राइट आंसर है वो है रेडियो साइनेडस।
नेक्स्ट है ताप, तापमान, वायुदाब, वर्षा मापक, इस तरह के इनमें से भी क्या है कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे तापमान को किसमें मापा जाता है, वायुदाब को किसमें मापा जाता है, या वर्षा को किसमें मापा जाता है, ह्यूमिडिटी को किसमें मापा जाता है, इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने तीन चार लिखे, तो तापमान जो है थर्मामीटर से, वायुदाब है बैरोमीटर में, और वर्षा मापक जो है उसको कहा जाता है वर्षा मापी या रेनगेज कहा जाता है उसको, और आर्द्रता जो है हाइग्रोमीटर में मापी जाती है। फिर ओजोन परत की अधिकतम संघनता कहाँ पे पाई जाती है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है 25 किलोमीटर पे। नेक्स्ट है ओजोन परत पर छिद्र हो रहा है, सर्वप्रथम इसकी खोज किसने की थी? ये की थी जोसेफ फरमान ने उन्नीस सौ पिचासी में अंटार्कटिका में, जोसेफ फरमान और उसकी टीम ने की थी ये अंटार्कटिका में उन्नीस सौ पिचासी में। नेक्स्ट है कोपन ने अपना जलवायु प्रदेशों का वर्गीकरण प्रस्तुत किया था, कब प्रस्तुत किया था? वो किया था उन्नीस सौ अठारह में किया था। ए बी सी डी जो है पांच जो लेटर्स का है उसने उसमें प्रयोग किया था। औसत मासिक, मासिक और वार्षिक जो क्या है तापमान और वर्षा को उसने क्या उसमें लिया था, आधार बनाया था। थानवेट ने जलवायु वर्गीकरण कब किया था? उसने दिया था उन्नीस सौ इकतीस में, और उन्नीस सौ अड़तालीस में उसने क्या है फिर से उसमें संशोधन किया, यानी कि दो बार उसने जलवायु वर्गीकरण किया था। एक उन्नीस सौ इकतीस में किया था पहला, और उसके बाद क्या उसमें संशोधन किया था अड़तालीस में। नेक्स्ट है पोलर फ्रंट थ्योरी, ध्रुवीय वातावरण सिद्धांत किसने दिया था? वो दिया था जे वर्कनीज और वी वर्कनीज ने दिया था, जैकब वर्कनीज और वी वर्कनीज। नेक्स्ट है उत्तरी भारत में शीत ऋतु में वर्षा होती है, किस कारण से होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी विक्षोभ। ये जो है UGC-NET का जो एग्जाम हुआ था दिसंबर 2019 को पूछा गया था। लौटते मानसून, लौटता मानसून भारत में वर्षा करता है, कहाँ पे करता है? कोरामंडल तट पे जो है लौटता मानसून क्या है अधिकतर वर्षा करता है। नेक्स्ट है उष्ण चक्रवात और उसके नाम दे रखे कि उस उष्ण चक्रवात को क्या है कहाँ पे किस नाम से पुकारा जाता है या कहा, जैसे हरिकेन जो है वो उत्तरी अमेरिका में कहा जाता है, यहाँ से भी क्या है क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। टाइफून जो है उत्तरी प्रशांत में कहा जाता है, चक्रवात जो है हिंद महासागर में कहा जाता है, टेफू कहा जाता है जापान में, और बेंगू फिलीपींस में, और बिली बिली जो है वो ऑस्ट्रेलिया में कहा जाता है, बिली बिली।
कहाँ कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है वाताग्र के मध्य कितने, वाताग्र के मुख्यतः कितने प्रकार होते हैं? तो इसके जो है चार प्रकार होते हैं पीटरसन के अनुसार। उष्ण वाताग्र होता है, शीत वाताग्र होता है, स्थायी वाताग्र होता है और संरोधित वाताग्र होता है। नेक्स्ट है वाताग्र जनन और वाताश्रय का प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था टी बर्गनॉन ने। सर्वाधिक अल्बिडो किसका होता है? वो होता है ताजहीम का। जिसने लास्ट वीडियो नहीं देखा होगा जियोमॉर्फोलॉजी का, वो उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो देख लें। मैं टॉप जो 15 क्वेश्चन का मैंने ये प्लान बना रखा है कि मैं जो सभी जो पार्ट के वो टॉप 15 जो क्वेश्चन है वो आपको बताऊँगा। सर्वाधिक अल्बिडो किसका है? वो है आंसर है ताज़ा हिम का। नेक्स्ट है ब्यूफोर्ट स्केल पर क्या दर्शाया जाता है, संबंधित है या किससे संबंधित है, इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई किससे संबंधित है ब्यूफोर्ट स्केल। कई बार ये क्या है नेट के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ये दर्शाता है पवनों की गति। दिसंबर 2000 में भी पूछा, 2019 का जो नेट हुआ था अभी उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है वी डब्ल्यू एच कौन सा जलवायु प्रकार है कोपन के अनुसार? तो ये है मरुस्थलीय प्रकार का। इसको थोड़ा ठीक से देख लें, यहाँ से हमेशा ही क्या एक क्वेश्चन आता है कोपन के जलवायु से, कोई से भी जलवायु प्रकार पूछा जाता है कि किस, ये वर्ड दिए जाते हैं और पूछा जाता है ये किस प्रकार की जलवायु का दर्शाता है, तो इसको थोड़ा ठीक से देख लें। नेक्स्ट ओजोन परत पराबैंगनी किरणों के कौन से भाग को अवशोषित करती है? तो ये करती है ultraviolet third U three. Next है उष्णकटिबंधीय चक्रवात के केंद्र को किस नाम से जाना जाता है? उससे कहा जाता है चक्रवात की आंख, eye of cyclone, eye of cyclone. Next है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति के स्थान कौन से है? तो ये है पैंतीस टू पैंसठ डिग्री नॉर्थ एंड साउथ अक्षांश पछुआ पवनों के कारण क्या है ये उत्पन्न होता है, वेस्टर्न जो विंड्स होती है, मंदी आप मंदी अक्षांश भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है ऊंचाई के अनुसार जब तापमान घटने की अपेक्षा बढ़ने लगता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर। जब क्या है ऊंचाई के अनुसार अक्सर क्या होता है जो तापमान क्या है घटने लगता है, लेकिन जब कभी ऐसी स्थिति आ जाए कि घटने की अपेक्षा क्या बढ़ने लगे तो उसे क्या कहा जाता है? इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर या तापीय व्युत्क्रमण। नेक्स्ट, एक ग्राम जल को बाष्प में बदलने के लिए जिस ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसको क्या कहा जाता है? कैलोरी।
नेक्स्ट है, अपकेंद्रीय बल सर्वाधिक कहाँ पर होता है? वो होता है भूमध्य रेखा पे जो है अपकेंद्रीय बल ज़्यादा होता है। जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर जाते हैं उस वैसे वैसे क्या है, जो सेंट्रीफ्यूगल जो फोर्स होती है वो क्या है, कम होती जाती है। नेक्स्ट है, मौसम के अनुसार रुख बदलने वाली हवाओं को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है मौसमी हवाएं। मानसून उसका क्या है, सबसे बड़ा क्या उदाहरण है। विश्व में अधिकतर बड़े मरुस्थल महाद्वीप के पश्चिम भागों पर क्यों स्थित है? इसका कारण है पछुआ पवनों की वजह से, क्योंकि जो पछुआ पवन है वो क्या करते हैं, ओनली जो है पूर्वी भागों पे क्या है, वर्षा करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इस प्रक्रिया का, उस प्रक्रिया का नाम बताओ जिसमें क्या है, ऊष्मा का क्षैतिज स्थानांतरण पवनों द्वारा होता है। तो उस जो प्रक्रिया को वो क्या है, अभिवहन, एडवेक्शनल। नेक्स्ट है, दस ग्राम जल को वाष्प में बदलने के लिए कितने कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दस कैलोरी। घाटी और पर्वतीय जो समीर होती है वो किस प्रकार की पवनों के उदाहरण है? वो है लोकल विंड के, स्थानीय जो पवनें होती है। फिर है उत्तरी भारत में, उत्तरी भारत में मैदान में गर्मी में चलने वाली, उत्तरी भारत के मैदान में गर्मी में चलने वाली गर्म पवनों को किस नाम से जाना जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो लू होगा। ये जो है एच पी सेट एग्जाम 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था। मैक्सिमम वही क्वेश्चन है जो बार बार क्या रिपीट होते रहते हैं, तभी मैंने आपको बताया। गिनी तट के साथ के साथ हरमट को किस नाम से जाना जाता है? जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हरमट क्या एक पवन है, इसको जो गिनी तट के साथ जाना जाता है वो डॉक्टर कहा जाता है। नेक्स्ट है समान तापमान वायुदाब आर्द्रता वाली वायु को विस्तृत पुंज को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है वायु राशि। नेक्स्ट है, किस स्थानीय पवन को हिम बख्शनी कहा जाता है? हिम बख्शनी कहा जाता है चिनूक को। रॉकीज जो पर्वतमाला है वहाँ उसके आसपास चलती है। वह बिंदु जिस पर कोई वायु संतृप्त होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है ओसांक बिंदु या ड्यू पॉइंट। वायु में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है ह्यूमिडिटी, आर्द्रता। नेक्स्ट है, अधिकांश वर्षा कौन से मेघ करते हैं? वर्षा सत्री मेघ जो है सर्वाधिक जो क्या है वर्षा करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, जब वर्षा की जमी हुई बूंदें और पिघली हुई हिम के जल का गिरना एक साथ हो तो ऐसे वर्षण को क्या कहते हैं या ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सहीम वर्षा। नेक्स्ट, ताप कटिबंधों का विचार सर्वप्रथम किन के द्वारा दिया गया था? तो वो दिया गया था यूनानियों के द्वारा। उन्होंने ताप कटिबंधों में पहली बार क्या धरातल को बांटा था। नेक्स्ट है, कोपन ने अपना जलवायु जलवायु प्रदेशों का वर्गीकरण कितने प्रकारों में किया था? तो उसने जो क्या है तेरह प्रकार में किया था और पाँच वर्गों में उसको क्या है बांटा था। प्रकार तेरह थे और वर्गों में पाँच बांटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, बादलों के द्वारा सौर विकिरण का कितने प्रतिशत भाग क्या है परिवर्तित किया जाता है? तो बादलों के द्वारा जो परिवर्तित किया जाता है वो किया जाता है सत्ताईस प्रतिशत। नेक्स्ट है, कौन से मेघ चंद्रमा के चारों ओर प्रभामंडल या हेलो की रचना करते हैं? वो करते हैं पक्षाप सत्री जो मेघ होते हैं। नेक्स्ट है, मोनेक्स क्या है? तो ये क्या है, एक मानसून एक्सपेंडिशन है। एक्सपेंडिशन जो है मानसून यानी कि मानसून अभियान है जो 1933 में क्या है रूस की सहायता से चलाया जा रहा है भारत में। नेक्स्ट है, जेट स्ट्रीम ऊपरी वायु संचरण वायुमंडल की कौन सी परत से संबंधित है? ये जो है ये क्षोभ सीमा से संबंधित है, क्षोभ मंडल में रिलेटेड है। नेक्स्ट है मानसून और उसके नाम देख रहे हैं, यानी कि मानसून जो वर्षा होती है उसको किस किन नामों से कहाँ पे जाना जाता है। तो यहाँ से भी क्या है क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ से नेक्स्ट दिसंबर में भी पूछा गया था। नेक्स्ट जो दिसंबर 2019 का जो हुआ था, जिन्होंने दिया होगा एग्जाम उनको पता होगा। बाकी आप जो है अगर आप ऑफिशियल पेपर देखना चाहते हैं तो उसको जो क्या है आपको मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। आम्र वर्षा मानसून किस अच्छा फर्स्ट है आम्र वर्षा। आम्र वर्षा जो है मानसून जो बारिश होती है उसको केरल में जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो क्या है आम की फसल को पकने में क्या मदद करती है। काल बैसाखी जो है पश्चिम बंगाल में कहा जाता है। फूलों की बौछार है वो केरल में कहा जाता है। और चाय वर्षा है वो आसाम में कहा जाता है, चाय वर्षा या बादरली छीड़ा आसाम में कहा जाता है। उसके अतिरिक्त जो क्या है ये हमारे यहाँ पे पचास क्वेश्चन पूरे होते हैं। उसके अतिरिक्त जो है आप थोड़ा जैसे एल नीनो हो गया, लाल नीनो हो गया, सदर्न ऑक्सीडेशन हो गया और मानसून रिलेट के ओरिजिन से संबंधित जो थ्योरियाँ हैं और टाइप्स ऑफ प्रिसिपिटेशन, रेनफॉल और लोकल विंड्स जो है उसको देख ले थोड़ा। लोकल विंड जो है कौन सी पवन जो क्या है कहाँ पे चलती है, तो ये थोड़ा क्या है आपके लिए अच्छा रहेगा एग्ज़ाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, क्योंकि वहाँ से भी कभी कभी क्या है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ तो मैं अब अगर मैं लोकल विंड आपको बताने लगूंगा तो इतनी सारी है कि यहाँ पे बताना मुश्किल हो जाएगा। तो साथियों कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका फ़ायदा पहुँच सके। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर बात करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा है ओशनोग्राफी पे जो क्या है, मैं टॉप जो फिफ्टीन क्वेश्चन है वो आपको बताऊंगा। तो साथियों मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे ताकि आने वाले वीडियो का तुरंत आपको क्या है नोटिफिकेशन आपके चैनल पे मिले। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। फिलहाल के लिए अलविदा।